So guys welcome back this is Durgesh और आज हम बात करने जा रहे हैं Budget 2021 पे। तो आप जानते ही रहोगे, बहुत सारे लोग ने अपनी अपनी एक्सपर्टीज दे दी और जो एक्सपर्ट्स हैं, हम तो कोई एक्सपर्ट नहीं है, कुछ एक्सपर्ट्स ने भी कहा है और काफ़ी लोगों का ये मानना है कि जो Budget 2021 है ये रिवाइवल बजट है, क्योंकि जो ईयर था 2020 कोरोना वायरस की वजह से काफ़ी ज़्यादा मतलब ख़राब गया है। बहुत लोगों का 2020 बहुत बेकार गया है, क्योंकि जो एजुकेशनल सेक्टर थे, एम्प्लॉयमेंट था वो बहुत कम हो गया था, बहुत लोगों की जॉब गई थी। Education sector में एकदम से डाउनफॉल हमने देखा और साथ ही साथ जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज थी एक तरीके से स्टक हो गई थी, मतलब इनमें ग्रोथ भी नहीं आ रहा था और ना ही ये कुछ प्रोडक्टिव काम कर पा रही थी। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री स्टॉप हो गई थी ज़्यादा से ज़्यादा, जिसके वजह से जो पूरा सर्कुलर घूमता है बैंक के थ्रू और बैंक इंडस्ट्री भी इससे इफेक्ट हुई थी। तो ओवरऑल सर्कुलेशन को फिर से स्टार्ट करने के लिए काफ़ी लोग ये भी मान रहे हैं कि ये जो Budget 2021 है ये एक रिवाइवल बजट है। तो ये तो बात हो गई हमारे इकोनॉमिक को फिर से स्टैंड करने के लिए या फिर जो हमारे जीडीपी डाउन हुआ था उसको इंक्रीज करने के लिए ये सारी चीज़ें करी गई हैं जो बजट में डिजाइंड है। बट बेसिकली इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसमें एक आम आदमी को, मतलब एक कॉमन आदमी को क्या फ़ायदा है, जो Middle class में है इनको क्या फ़ायदा है, क्योंकि जो India में जो हाईएस्ट टैक्स पेयर्स है, हाईएस्ट नहीं मास अमाउंट में जो टैक्स पे करते हैं वो Middle class से बिलोंग करते हैं। तो Middle class को क्या बेनिफिट्स हुआ है? बेसिकली बहुत ज़्यादा कुछ फ़ायदा हुआ नहीं यहाँ पर। Middle class में जो टैक्सेस वो लोग पे कर रहे थे उसमें भी कोई चेंजेस है नहीं, जो जितने अपनी अर्निंग कर रहे थे उतने ही करेंगे, ना ही उनको जितना टैक्स अब तक पे कर रहे थे उतना ही टैक्स फाइल करेंगे, उसमें कोई चेंजेस नहीं है। तो फर्स्ट हम बात करते हैं Education sector पे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्टर है। बट अगर देखा जाए जो प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग 99,000 करोड़ जो दिया गया था बजट और इस साल जो बजट पेश किया गया है यहाँ पे 93,000 है, मतलब 6,000 करोड़ का सीधा सीधा कट ऑफ कर दिया गया है Education sector से, जिसकी वजह से जो एजुकेशन फील्ड था, Education sector था, ये बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट हुआ है इस बजट की वजह से। क्योंकि अगर हम ध्यान दें तो यहाँ पर जो Education sector काफ़ी ज़्यादा डाउनफॉल में हुआ था कोरोना वायरस पेंडेमिक की वजह से। पर एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर नोट करने वाली ये है कि 8% जो इंक्रीज है डिजिटल लर्निंग की बढ़ गई है, क्योंकि बहुत सारे स्कूल्स कॉलेजेस जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे नहीं पढ़ा रहे थे वो स्विच कर गए हैं डिजिटल मोड्स पे। और बहुत सारे हमारे देश में गाँव और ऐसी जगह हैं जहाँ पर डिजिटल लर्निंग आज भी पूरी तरीके से नहीं दी जा रही है। तो उसके लिए अगर इसमें बजट में इंक्रीज होता है according to some of experts, उनका ये मानना है कि अगर बजट इंक्रीज होता, जो एजुकेशन के एक्सपर्ट है उनकी बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, उन्होंने कहा है कि अगर इसमें इंक्रीज किया जाता तो ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता और बजट जहाँ पे 6000 करोड़ का कट ऑफ किया गया, अगर ये नहीं भी करते तो भी चल जाता, पर इसको डाउनफॉल नहीं करना चाहिए था। According to TRAI telecom regulator authorities, ये जो है यहाँ पर इनका ये मानना है कि 2021 में 22 तक 76,000 करोड़ इंटरनेट यूजर्स होने वाले हैं हमारे India में। तो अगर यहाँ पे ध्यान दें तो इतने ज़्यादा इंटरनेट यूजर्स होंगे तो सब कुछ डिजिटल माध्यम से होगा। जैसा कि इस बार का जो बजट भी था पेपरलेस बजट था, जहाँ पर डिजिटल फॉर्मेट में एक टैब में लेकर आए थे। तो स्किल्ड और डिजिटल India के लिए यहाँ पर थोड़ा अगर इन्वेस्टमेंट होता तो यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा हमें बूम देखने मिलता।
जो कि Education sector में हमें देखने नहीं मिला है। तो आखिरकार कहाँ इंक्रीज किया गया और क्यों और क्या बैलेंस किया जा रहा है? Budget 2021 is fail to give priorities to boosting jobs. मतलब कि यहाँ पर यह कहा गया कि जो 2020 में था काफ़ी ज़्यादा लोगों की जो जॉब लॉस हुई थी, क्या इसमें कुछ चेंजेस है? जो जॉब क्या बूस्ट होगी इस ईयर, बहुत लोगों को जॉब मिलेगी? जो लोगों का जॉब लॉस हुआ था 2020 में फेब्रुअरी टू अप्रैल के मंथ में काफ़ी हमने देखा था कि जॉब लॉस हुआ था, 22, 23 करोड़ से भी ज़्यादा लोगों की जॉब जा चुकी थी। मतलब क्या हमें इसमें कुछ चेंजेस देखने मिलेगा इस ईयर के बजट के हिसाब से? तो अगर देखा जाए कि शॉर्ट टर्म में तो कुछ बेनिफिशियल नहीं है, पर लॉन्ग टर्म में काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है ये। और जब और जहाँ तक हम बात करें जॉब्स के बारे में, तो जो सैलरी जिनको ऑफर करी जा रही है इसमें कोई चेंजेस नहीं करे गए हैं, ना कि उनके टैक्सेस में, ना ही उनके जो Middle class में ज़्यादा कुछ चेंजेस है नहीं। Middle class वालों को ज़्यादा भी कुछ मिल नहीं रहा है शॉर्ट टर्म में, जैसे कि हम बात कर रहे हैं, क्योंकि सैलरी में कोई चेंजेस नहीं है, इन हैंड सैलरी उतनी ही मिलेगी जितनी मिलती थी। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉलिसी लोगों को देखने मिली कि जो 75 या 75 प्लस है इनको IT return file नहीं करना पड़ेगा। तो क्या ये अच्छी बात है? कॉमन पीपल के लिए तो अच्छी बात है, Middle class के लिए बस देखा जाए तो ये कुछ इसमें चेंजेस हो नहीं सकता। 75 प्लस कितने ही लोग होंगे जो बहुत ज़्यादा अर्निंग करते होंगे, देखा जाए तो नील। मतलब एक बात मैं आपको बता दूं कि 75 ईयर्स वाला ही कंसेप्ट क्या है, जो 75 ईयर्स या 75 ईयर्स प्लस वाले हैं इनमें अगर किसी का इनकम है, इनकम सोर्स अच्छा है, या फिर वो उनकी जो पेंशन से ज़्यादा अलग साइड इनकम भी है, अगर उनके पास इनकम आ रहा है अच्छा खासा तो उनको टैक्स पे करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि 75 प्लस है और वो अच्छा खासा इनकम जनरेट करते हैं तो भी उनको टैक्स नहीं भरना पड़ेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है, टैक्स उनको देना पड़ेगा। बट अब तक क्या चलते आ रहा था कि काफ़ी लोग हैं जो 75 या 75 प्लस है वो इतना ज़्यादा इनकम जनरेट नहीं करते। जो लोग नहीं करते वो आके फिर भी IT return उनको फाइल करना पड़ता था, जो कि वो नील फाइल करते थे। तो जो वो वाली पॉलिसी थी उसको हटा दी गई है, उनको अब फाइल करने की जरूरत नहीं है IT return, जिनका इनकम उतना ज़्यादा नहीं है। और ये petrol diesel पे जो agri cess लगा है टैक्स, जो इसमें था 2.5% for petrol and 4% for diesel, जो यहाँ पर ये जो टैक्स लगाए गए हैं, तो उसको अगर आपको मैं बेसिकली समझाऊं तो यहाँ पे कंज्यूमर लेवल पे ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं है। मतलब जो टैक्स है उसमें कंज्यूमर को कुछ ज़्यादा यहाँ पर नुकसान नहीं हो रहा है। कैसे? क्योंकि ये जो टैक्स अब तक दिया जा रहा था पेट्रोल और डीजल का, यहाँ पर जो टैक्स आता था ये दो तरीके के इस पर टैक्स लगते थे, एक स्टेट टैक्स और दूसरा सेंट्रल में। तो जो स्टेट में आता, जो सेंट्रल के पास जाता था टैक्स, तो उसमें से मान लो अगर 4% जो हम लोग बात कर रहे हैं, तो 4% अगर टैक्स आ रहा है डीजल की तरफ से जो जा रहा है सेंट्रल के पास, अब उसमें से सेंट्रल पास करती थी इनके स्टेट को, 50% उनको स्टेट को देना पड़ता था। पर जो ये अभी पॉलिसी पास करी गई है agri cess वाला, यहाँ पर 4% में से जो भी 2% इनको देना पड़ता था स्टेट को, अब वो नहीं देंगे। इसमें फ़ायदा किसका हो रहा है? इसमें सेंट्रल का ऑब्वियसली फ़ायदा हो रहा है कि सेंट्रल को अब उनका पैसा टैक्स रिटर्न नहीं करना पड़ेगा, वो स्टेट के पास नहीं देना पड़ेगा। जो इनकम आ रहा है, जो एक्स्ट्रा टैक्स मिल रहा है उनको, वो जाएगा सीधा गवर्नमेंट के पास, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास। तो एट अ ब्रॉडर लेवल यहाँ पर कंज्यूमर के लिए जो टैक्स में चेंजेस है, ये कंज्यूमर के लिए नहीं है, ये स्टेट और गवर्नमेंट के बीच में रहने वाली बात है। तो जो पेट्रोल और डीजल के प्राइस हाई हुए हैं, ये इसके चांसेस है कुछ टाइम में ये कम भी हो सकता है, इसमें कोई बात है नहीं। अगर इसके ऊपर कुछ चेंजेस हो रहा है तो हम आपको अपडेट कर देंगे कुछ टाइम में। तो चलिए आगे बात करते हैं हम। अगर हेल्थ सेक्टर की हम बात करें तो हेल्थ सेक्टर में क्या देखने मिला है, तो हेल्थ सेक्टर में 137% का इंक्रीज हुआ। बहुत लोग ये भी कह रहे हैं कि ये यूनियन बजट नहीं, एक हेल्थ बजट है इंडिया के लिए इस बार का। तो हेल्थ बजट क्यों कह रहे हैं इसको, क्योंकि 137% इंक्रीज है, मतलब इसमें बहुत सारा जो ध्यान दिया गया है हेल्थ पे, काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया गया है बजट में। क्योंकि यहाँ पर प्रधानमंत्री स्वास्थ्य योजना करके एक स्कीम है जिसमें 64,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है बजट के अकॉर्डिंग, 64,000 करोड़ का, और 35,000 करोड़ दिए जा रहे हैं कोविड वैक्सीन के लिए। मतलब कोविड वैक्सीन में 35,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट इसलिए किया जा रहा है क्योंकि जैसे कि हम जानते हैं कोरोना वायरस बहुत ज़्यादा इंडिया में 2020 में हुआ, तो कोविड नाइन्टीन के वैक्सीन की जनरेशन के लिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए कोविड 35,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट यहाँ पे दिया गया है बजट के अकॉर्डिंग। और 2,000 crore is invested for the clean air, क्योंकि यहाँ पर जो सराउंडिंग है इसको क्लीन एयर करने के लिए, पॉपुलेशन और पॉल्यूशन को मेंटेन करने के लिए 2000 करोड़ का यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है, ये हेल्थ सेक्टर में जा रहा है। और इसी में एक राहुल गांधी का ट्वीट आता है जहाँ पर उन्होंने कहा है कि आप देख सकते हो यहाँ पर ये कहा है ट्वीट करते हुए कि यहाँ पे हेल्थ सेक्टर में थोड़ा बजट में ध्यान देना चाहिए और इसको बढ़ाना चाहिए। तो और कितना बढ़ाना चाहते हैं राहुल गांधी, मतलब 137% तो ऐसे भी इंक्रीज हुआ, तो और कितना चाहते हो? अब Education sector में ध्यान दे देना चाहिए था थोड़ा, Education sector में नहीं देते हो, यहाँ पर हेल्थ को बहुत ज़्यादा दे दिया गया है। तो राहुल गांधी ने शायद हेल्थ को और एजुकेशन को मिसप्लेस कर दिया उन्होंने। और उनके ट्वीट में एक और बात लिखी है, उन्होंने तीन पॉइंट मेंशन करे हैं जो कि तीनों कुछ वैलिड नहीं है। जहाँ पे जो थर्ड पॉइंट है आप देख रहे हो यहाँ पे MSME के ऊपर जो उन्होंने बोला है कि MSME पे ध्यान देना चाहिए। जो MSME क्या होता है अगर आपको नहीं पता तो ये स्मॉल स्केल बिजनेसेस होते हैं, मीडियम बिजनेसेस, जो छोटे व्यापारी होते हैं, मतलब जो अपना लोन लेके बिजनेस स्टार्ट करते हैं, कोई भी नया बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो आप, स्टार्टअप कर रहे हो या फिर कुछ भी कर रहे हो, जो एक ऐसा बिजनेस जो कि स्केलेबल हो, जिसके लिए लोग गवर्नमेंट से कुछ लोन लेते हैं MSME के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर लास्ट टाइम से यहाँ पर टू एक्स टाइम्स इंक्रीज किया गया है, 15,000 करोड़ का बजट अलॉट किया गया है MSME में, मतलब कि पहले से टू एक्स टाइम्स ज़्यादा है, मतलब कि टू टाइम्स ज़्यादा दिया गया है, जो कि यहाँ पर राहुल गांधी ने कहा है कि इसमें ध्यान नहीं दिया गया है। तो इसलिए कहा जाता है कि जब लेक्चर चल रहा हो तो उसको ध्यान से सुनना चाहिए, क्योंकि कुछ सीटें हैं मुश्किल से लोग बैठ पाते हैं अपने क्लास के अंदर, काफ़ी लोग नहीं बैठ पा रहे हैं। अगर आप बैठे हो तो ध्यान दो लेक्चर के बीच में, नहीं तो काफ़ी ज़्यादा पॉइंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस कर जाओ तो दोस्तों से पूछना पड़ता है क्या ये चीज़ हुआ था। <laughs> तो ऐसे सारे चेंजेस देखने मिलते हैं और बहुत सारे मीम्स भी हमने देखे इस बार। यहाँ पे Middle class को ज़्यादा कुछ फ़ायदा हुआ नहीं है, सिर्फ हमें मीम्स देखने मिले हैं बहुत सारे जो Middle class के ऊपर आए हैं। यहाँ पर एक और मीम की बात कर ही रहा हूँ तो आपको एक और चीज़ दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख रहे हो मोदी ने कहा है जीडीपी ऊपर जा रहा है, और जीडीपी का फुल फॉर्म आप देख सकते हो कि देखो मित्रों जीडीपी काफ़ी ऊपर जा रहा है, गैस डीजल पेट्रोल की भी प्राइस ऊपर जा रही है, तो आप समझ लो क्या हो रहा है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट बात ये भी चल रही है कि काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि देश को बेचा जा रहा है, ये सरकार देश को बेच देगी। तो आखिरकार क्या हो रहा है, ये बेचने वाला चीज़ क्या है, कंसेप्ट क्या है? यहाँ पर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है, मतलब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप क्या है, तो यहाँ पर एक Privatisation काफ़ी ज़्यादा स्केल किया जा रहा है, मतलब कि बहुत सारी चीज़ें प्राइवेट होने जा रही है जो कि गवर्नमेंट के हाथ में थी, जो पब्लिक के हाथ में थी।
मतलब जो पब्लिक के टैक्सेस के ऊपर से गवर्नमेंट उसको मेंटेन करती थी, अब वो डिफिकल्ट पड़ रहा है गवर्नमेंट को, अब उसको प्राइवेट किया जा रहा है। कुछ प्राइवेट इंडस्ट्री इसको देखेगी तो इसे नाम दिया गया है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। तो इसमें क्या हो रहा है, तो बहुत लोगों का ये मानना है कि यहाँ पर एयरपोर्ट, रेलवे और बैंक्स, ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट बेच रही है। तो अगर आपको खरीदना है तो आप जाके खरीद सकते हो, रोड, रेलवे, जो भी आपको खरीदना हो। तो हर किसी को नहीं बेचे जा रहे। ये देखा जा रहा है कि यहाँ पर जो प्राइवेट कंपनीज है जो इसको मेंटेन कर सके। तो अगर हम ध्यान से देखें यहाँ पर गवर्नमेंट कर क्या रही है, तो डिक्रीज फिजिकल डेफिसिट, मतलब कि जो एसेट्स थे, जो कुछ चीज़ें थे जो गवर्नमेंट के हाथ में थी, जो एसेट प्रोड्यूस करके देती है। एसेट मतलब आप जानते हो कि आपने कोई चीज़ ली है जिसके आप इनकम जनरेट कर रहे हो, तो कुछ ऐसे एसेट्स जो कि बेकार हो चुके हैं, मतलब कि उससे गवर्नमेंट को ज़्यादा कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा है। मतलब कुछ ऐसे रेलवेज जिसके वजह से नुकसान हो रहा है गवर्नमेंट को, जिसको मेंटेन करने में, जो टैक्स आ रहा है उसको मेंटेन करने में जा रहा है। वो सारे जितने भी फिजिकल डेफिसिट्स थे, मतलब जितने भी लॉस हो रहे थे गवर्नमेंट को, वो सारे कुछ स्टेक्स, मतलब कुछ परसेंट बेच दिए जाएंगे कुछ प्राइवेट कंपनीज को। और वो प्राइवेट कंपनी क्या आउटर कंपनीज होगी, मतलब इंडिया के बाहर की नहीं होगी, वो इंडिया की ही कंपनी होगी, हमारे देश के ही जो बड़े-बड़े, बहुत बड़े-बड़े अंबानी, टाटा, बिरला जितने भी हैं, इसमें से लोग खरीदेंगे कुछ कुछ हिस्सा, और जो मेंटेनेंस का काम है ये अब इनके अंडर में होगा, जो गवर्नमेंट नहीं उठा पा रही है। एक्स्ट्रा डेफिसिट मतलब जो फालतू की चीज़ें थी उसको बेच के इसमें चेंजेस किया जा रहा है, और इसके वजह से काफ़ी ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट बढ़ सकता है। There is a huge chances of getting more employment in the public and the private companies as well. ये लॉन्ग टर्म का फायदा है, ना कि शॉर्ट टर्म का, अगर ध्यान से अगर आप इसको समझोगे तो। अगर हम लिस्ट देखें तो यहाँ पर क्या क्या Privatisation में क्या क्या जा रहा है, तो देखा जाए तो यहाँ पर Bharat Petroleum, Air India, Shipping Corporation of India, Container Corporation of India, IDBI Bank, Bharat Earth Movers Limited and the Pawan Hans. तो ऐसा कुछ लिस्ट देखने मिला है कि इन सारी चीज़ों का जो स्टेक्स बेचे जाएंगे ऑल ओवर इंडिया में बड़े-बड़े इंडियंस को ही, ना कि किसी और को। अब हम बात कर लेते हैं इनोवेशन एंड R&D के ऊपर, मतलब इनोवेशन और रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर कितना ध्यान दिया गया है इस बजट में। तो 50,000 करोड़ का यहाँ पर अलॉट किया गया था बजट, जो कि इनोवेशंस और रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रिसर्च एंड डेवलपमेंट, जिससे हम अलग-अलग टेक्नोलॉजीज में और इंडिया काफ़ी आगे बढ़ सकता है। तो 4,000 करोड़ यहाँ पर दिया जा रहा है डीप ओशन एक्सप्लोरेशन में, मतलब कि जो समुद्र के अंदर भी एक्सप्लोरेशन है, कैसे लोग जा सकते हैं, या फिर जो रिसर्च है डीप ओशंस में, मतलब समुद्रों के अंदर जो रिसर्च करे जा रहे हैं, चाहे वो पानी को लेकर हो, किसी चीज़ सॉइल को और मिनरल्स, जितने भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें रिसर्च एंड डेवलपमेंट के अंडर आती है, जिसमें कि 4000 करोड़ अलॉट किए गए हैं। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री पे इस बजट का क्या असर पड़ा है, मतलब ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री मतलब जो कंपनीज थी जो कार्स मैन्युफैक्चर करती थी, बस मैन्युफैक्चर करती थी, ट्रा-, पब्लिक ट्रांसपोर्ट मैन्युफैक्चर करती थी, तो इस पे भी काफ़ी ज़्यादा असर पड़ा था कि लॉकडाउन में या फिर कोरोना वायरस का जो पेंडेमिक था, इसमें बहुत सारी चीज़ें रुक चुकी थी, मतलब कि लोग बाहर निकलना बंद कर दिए थे। लोगों ने जो कार खरीद रखी थी वो कार भी उसका एक साल का वारंटी पीरियड चला गया था, जो मतलब उनके चांसेस रहते हैं बहुत बेकार हो गया था, पूरा हिल चुका था इनका ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, जिसमें काफ़ी ज़्यादा लॉस फेस करने मिला था। इसमें क्या चेंजेस कराएगी, 1.18 lakh crore allotted to the automobile industry, मतलब कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा दिया गया है, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री पे फोकस किया गया है। और यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉलिसी आई है, scrapping policy, scrapping old vehicles, मतलब कि जो पुराने व्हीकल्स हैं जो पॉल्यूशन प्रोड्यूस करते हैं, एनवायरनमेंट को हार्म करते हैं, जो बेकार हो चुके हैं, उसको स्क्रैप किया जा रहा है। अगर ये स्क्रैप होंगे तो लोग जाएंगे मार्केट में, नए खरीदेंगे, नए मोटरसाइकिल्स, नए कार्स, ये सारे नए नए खरीदेंगे, तो जिसके वजह से मैन्युफैक्चरिंग भी स्टार्ट हो जाएगी, जिसको मैन्युफैक्चरिंग को भी स्टेबल किया जा सकता है। और गवर्नमेंट भी यहाँ पे 20,000 बसेस खरीदने वाली है पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए। तो 20,000 जो बसेस गवर्नमेंट खरीदेगी, इसमें 18,000 करोड़ उन्होंने साइड में कर लिया है। तो इसमें जो क्या फ़ायदा है कि 20,000 करोड़ अगर वो बसेस खरीदेंगे तो इसमें वापस से उनका सर्कुलर घूम जाएगा जो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का था, तो और मैन्युफैक्चर करेंगे, उनकी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री भी ग्रो होगी जो ऑटोमोबाइल प्रोड्यूस करते था। Last but not the least, यहाँ पर देखा जाए तो बजट ही अच्छा है कि बुरा है ये हम डिसाइड नहीं कर सकते, पर एक चीज़ है अगर हम ध्यान दें तो अकॉर्डिंग टू इंडियन एक्सप्रेस उन्होंने कहा था कि लास्ट टाइम 2.5% का लॉस देखने मिला था सेंसेक्स में बजट जब बढ़ गया था, तो मतलब 2.5% लॉस हुआ था जब बजट पेश किया गया था at the day of budget. और हम लास्ट ईयर का अगर आप रिकॉर्ड देख सकते हो, प्रीवियस जितने भी रिकॉर्ड्स हैं जहां पर बजट के काफ़ी ज़्यादा ऊपर नीचे होते ही रहता था, बट इस साल का जो बजट दिखा है इसमें 5% का इंक्रीज हुआ है शेयर मार्केट में। अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे जो बुल्स थी, एक साइड जो बजट दिखाए जा रहे हैं, पेश किए जा रहे हैं, और एक साइड बुल रन चल रही है। बुल रन आप समझ रहे हो, आप स्कैम 1992 अगर आपने देखा होगा तो आपको समझ में आ रहा होगा बुल रन क्या है। स्टॉक मार्केट है जो इसमें इन्वेस्टर्स होते हैं, किस चीज़ में स्टॉक्स अप होगा किस में डाउन होगा, तो स्टॉक्स में काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है, 5% जंप देखने मिला है। अकॉर्डिंग टू राकेश झुनझुनवाला जो इंडिया में बुल है इंडस्ट्री के स्टॉक मार्केट के, इन्होंने कहा है कि जो इस बार का बजट है वो उन्होंने इसको 10 ऑन 10 दिया है कि उनको ये इस हिसाब से ये बजट काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है और ये बजट इंडिया को 2 डिजिट के ग्रोथ में लेके जाएगा, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ देखने मिलेगा इंडिया को इन लॉन्ग टर्म, मतलब कि एक साल के अंतर्गत एक साल के बाद काफ़ी ज़्यादा चेंजेस देखने मिलेंगे। बट हम आपको अपडेट्स देते रहेंगे और देखेंगे क्या क्या चेंजेस अप्लाई करे गए हैं, क्या नहीं करे गए। देखेंगे एक साल में जितने भी गवर्नमेंट ने बजट पास किया है इसमें कितने इंप्लीमेंटेशन होते हैं, कितने नहीं होते, और बाकी बजट अच्छा है या फिर बुरा है ये आपके ऊपर है। अगर आपको जैसा भी लगता है आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।